A cold fish, enigmatic, puerile, admonish, resent, once for all, all alone, so what? तो यस गाईज आज के इस वीडियो में मैं इसी तरह के टोटल 10 vocabulary words के उपर बात करूँगा आज के इस वीडियो में मैंने पर vocabulary word के उपर दो-दो examples लिये हैं इससे पहले की वीडियो में मैं एक vocabulary word पर एक example लिया करता था तो आप मेरे को comment करके बताना कि आपको क्या अच्छा लगता है आप क्या चाते हो कि मैं एक vocabulary word के उपर दो-दो examples लो या फिर एक examples आपको अच्छा लगता है जो कुछ भी आपको अच्छा लगता है मेरे को comment करके बताना हमारा पहला एक word है enigmative ये एक adjective है इसका मतलब होता है कि एक ऐसा person है जो थोड़ा सा mysterious टाइप में है मतलब उसको समझना थोड़ा सा मुश्किल होता है या फिर थोड़ा सा perplexing टाइप में है for example the smile on our face may be enigmatic मतलब उसके चहरे पर उस लड़की के चहरे पर जो भी smile है वो समझने में थोड़ी सी मुश्किल है या फिर ऐसा बोल सकते हो कि वो ऐसी भी हो सकती है कि थोड़ी सी mysterious टाइप में भी हो सकती है perplexing हो सकती है पेचीदा हो सकती है after twisting the words you may talk's enigmatic मतलब बातों को गुमा कर या फिर शब्तों को गुमा कर तुमने जो भी बाते चल रही थी उनको enigmatic बना दिया या फिर समझने में थोड़ी सा मुश्किल बना दिया पेचीदा बना दिया once for all एक phrase होती है इसका मतलब होता है हमेशा के लिये कुछ होता है या फिर कुछ हुआ है for example we will have to resolve this matter once for all मतलब हम किसी रहे हैं कि हमें इस मामले को हमेशा के लिए सुलचाना होगा या फिर हमें इस मामले को हमेशा के लिए निप्टाना होगा एक और example है have you come to India once for all मतलब आप किसी से ऐसा पोच रहे हो कि क्या तुम हमेशा के लिए इंडिया में आ चुके हो या फिर पहले आप इंडिया से बाहर रहा करते थे तो अब क्या आप बाहर से सब को छोड़ चार कर इंडिया में हमेशा के लिए रहने के लिए आ कहे हो क्या next हमारी एक freeze है so what इसका मतलब होता है तो क्या हुआ जैसे हमें बोलना होता है किसी से जैसे कोई भी चीज होती है या फिर कोई भी person होता है वो हमारे लिए important नहीं होता है या फिर वो हमारे लिए कुछ भी matter नहीं करता तो उस time पर ऐसा बोल देते हैं कि तो क्या हुआ अगर उसने ऐसा कर दिया तो तो क्या हुआ अगर ये चीज ऐसी है तो तो ऐसा बोल देते हैं तो just example है so what if he knows your trick मतलब तो क्या हुआ अगर वो तुमारे trick जानता है तुमारे चाल जानता है तो मतलब उस person को लेकर मुझे कोई भी फॉर कर नहीं पड़ता या फिर वो person बहुत ही जादा matter नहीं करता या फिर कुछ भी matter नहीं करता एक और example है so what if she didn't add so guarantee मतलब एक लड़की है वो आपके सामने चाय लेकर आई है लेकिन उसने चाय में चीनी नहीं डाली तो आपको इससे कोई फरक नहीं पड़ता तो उस time पर आप ऐसा बोलोगे तो क्या हुआ अगर उसने चाय में चीनी नहीं डाली तो अगला एक word है admonish इसको आप एक verb के रूप में यूज़ कर सकते हो इसका मतलब होता है कि किसी person की किसी चीज़ के लिए या फिर किसी गलती के लिए डाट फट का लगाना या फिर ऐसा बोल सकते हो कि किसी को कुछ करने के लिए चेतावनी देना for example my mother admonish me for eating food quickly मतलब मेरी ममी ने मेरी डाट फट का लगाई क्योंकि मैं जो खाना खा रहा था वो बहुत ही जल्दी जल्दी खा रहा था तो जल्दी जल्दी खाना खाने के लिए मेरी ममी ने मेरी डाट फट का लगाई या वे बहुत ज़्यादा मुझे डाटा एक और example है जैसे being father you should admonish your son to come back home late मतला एक पापा होने के नाते तुम्हे अपने बेटे को डाटना चाहिए घर वापस लेट आने के लिए तुम्हारा जो लड़का है वो घर वापस लेट आता है तो इसके लिए तुम्हें उसकी डाट फटका लगानी चाहिए अगला एक word है pureal यह simply एक adjective है इसका मतला बुदा है कि किसी परसंद की बचकाना हरकत बोल सकते हो यह उसका जो नेचर है उसका जो जो सभाव है या फिर उसका जो व्यवार है वो pureal है मतलए बच्चों की तरह हरकते करने वाला है एक और example है जैसे I don't like your pure-right dogs मतलब तुम जो बच्चों की तरह हरकते करते हो या फिर बच्चों की तरह जो बाते करते हो तो तुम्हारी बचकानी बाते मुझे अच्छी नहीं लगती Resent एक वर्भ हैस का मतलब होता है कि किसी बात का बोरा मान जाना या फिर किसी बात की वज़े से किसी परसन से नाराज हो जाना बहुत ज़्यादा दिल पर चोट लगना ऐसा बोल सकते हो तो जैसे एक्जामपल है I resented the way she talked to me मतलब जिस तरीके से उस लड़की ने मुझे बात की तो इस बात का मुझे बुरा लग गया या फिर इस बात से मैं नाराज हो गया ऐसे बोल सकते हो एक और एक्जामपल है Would you resent my being here मतलब मेरे यहां होने से क्या आपको नाराजगी होगी या फिर क्या आप नाराज हो जाओगे या फिर क्या इस बात का आपको बुरा लगेगा All alone एक फ्रेज होती है इसका मतलब होता है बिलकुल अकेला कोई परसवन हो सकता है या फिर कोई भी चीज हो सकती है जैसे एक ऐसा घर है जिसके असपस कोई भी घर नहीं है तो वो All alone है मतलब बिलकुल अकेला है ऐसे भी बोल सकते हो तो जैसे एक्जामपल है He has been all alone since the death of his wife मतलब जब से उसकी पतने की मृत्य हुई है या फिर उसकी पतने की मृत्यों के बाद से वो अकेला रह रह रहा है या फिर वो अकेला ही है एक और एक्जामपल है It was scary living all alone in that house मतलब उस गर में अकेले रहना बहुत ज़्यादा डरावना था ऐसा बोल सकते हो A cold fish ये एक phrase होती है इसका मतलब होता है कि एक पत्थर दिल इंसान या फिर ऐसा बोल सकते हो कि एक ऐसा इंसान जो अपने feelings को या फिर अपने emotions को किसी के सामने express नहीं करता है किसी के सामने व्यक्त नहीं करता है तो उस person को एक cold fish बोल सकते हो तो जैसे example है We know nothing about a new neighbor He is a cold fish मतलब हम अपने नए पडोसी के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं क्योंकि वो हमसे कोई भी चीजे share नहीं करता है या फिर अपने emotions को अपनी feelings को हमसे छुपाता है तो इसलिए हम अपने नए पडोसी के बारे में कुछ भी नहीं जानते है वो एक पत्थर दिल इंसान है एक और example है जैसे She is lovely by nature But her husband is a bit of cold fish मतलब जब बात करें उसकी पत्नी की तो वो सभाव से प्यारी है मतलब उसका जो nature है वो बहुँच जब अच्छा है लेकिन जब हम उसके पत्ती के बारे में बात करेंगे तो उसका जो पत्ती है वो थोड़ा सा पत्थर दिल इंसान है क्योंकि वो किसी से भी बात करना पसंद नहीं करता या पर अपने feelings को अपने emotions को बहुँच जब चुपाता है या फिर ऐसा बोल सकते हो किसी के सामने नहीं दिखाता है तो इसी के वज़े से उसका जो पती है वो एक cold fish है थोड़ा सा all over एक phrase होती है इसका मतलब बहुता है सब जगा या फिर हर जगा कुछ है जो की present है you puked all over the carpet puked का मतलब होता है उल्टी कर देना तो यहां पर यह बोला जा रहा है कि तुमने पूरी कार्पेट पर या फिर तुमने पूरी धरी पर बहुत ज़्यादा उल्टी कर दी मतलब पूरी धरी पर उल्टी कर दी पूरी धरी सांधी उल्टी से Embrace एक वर्वेस का मतलब होता है कि खुशी से किसी को गले लगाना या फिर खुशी से किसी चीज को किसी परसन को गले लगाना या फिर उसको अपनाना ऐसा बोल सकते हो He met his wife at airport after two months He embraced her मतलब दो महीनों के बाद वो अपनी पतनी से एरपोर्ट पर मिला तो इसकी वज़े से उसने उसे खुशी से गले लगा लिया या फिर खुशी से अपना लिया ऐसे बोल सकते हो Before leaving for the office She kissed her baby मतलब ऑफिस जाने से पहले उसने अपने बच्चे को kiss किया या फिर उसने अपने बच्चे को प्यार किया So that's it guys for this video I hope आपने ये वीडियो यहां तक देख ली है अगर आपने ये वीडियो यहां तक देखी है तो मैं चाहता हूँ कि आप comments में 3, 2, 1 type करके मिरे को comment करके बताना इससे मुझे पता चले लागा ये अपने वीडियो को लाश्र तक देखा है और आपके जो डाउटस हैं उनको भी मेरे को comment करके बताना और अगर वीडियो बसंद आई हो तो वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा लाइक कर देना ज़्यादा ज़्यादा शेयर कर देना चैनल को subscribe कर लेना तक स्वाच्छ वाच्छ वाच्छ व को लुक्त वीडियो तक्रिक कार